मूवी की शुरुआत होती है सील और डॉल्फिन के टीम से। वो लोग इंसानों के साथ मिलकर पानी में रखे हुए बम को डिफ्यूज करते हैं। एक दिन वो लोग बम को डिफ्यूज कर रहे होते हैं। क्लैगर उस बम का एक तार काट देता है। उन्हें लगता है बम डिफ्यूज हो गया होगा। फिर उस बम को मिलिट्री को लोग ऊपर तानते हैं, लेकिन तभी बम फट जाता है और शिप एक पत्थर में जाके टकराता है और सभी लोग नीचे गिर जाते हैं। क्लैगर्ड और स्विच भी नीचे गिर जाते हैं। क्लैगर्ड गिरते समय उसका आर्मी का लॉकेट भी नीचे पानी में गिर जाता है। उसके बाद मूवी कुछ साल आगे जाती है और वहाँ पर बेंजी और क्वीन को दिखाया जाता है। वो दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त होते हैं। वो दोनों मछली पकड़ने के लिए एक पत्थर के पीछे छुपकर बैठे होते हैं और वहाँ पर जैसे ही मछली आती है वो दोनों मछली पकड़ने के लिए आगे जाते हैं, लेकिन मछली आगे निकल जाती है और वो लोग वहाँ से आगे नहीं जा सकते क्योंकि उधर सील खाने वाले शार्क होते हैं। क्वीन आगे चमकता हुआ चीज देखता है और उसे देखने आगे जाने लगता है। बेंजी उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन क्वीन चले जाता है। फिर बेंजी भी उसके पीछे जाता है और वहाँ पर एक लॉकेट होता है, वो वही क्लैगर्ड का लॉकेट होता है। वो दोनों वापस आ रहे होते हैं लेकिन तभी वहाँ पे शार्क आ जाते हैं और उन दोनों को खाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो दोनों वहाँ से बचकर बाहर निकल जाते हैं। फिर एक लॉकेट को निकालकर क्वीन बेंजी को देता है और वो दोनों हमेशा एक दूसरे की ख्याल रखने की प्रॉमिस करते हैं। वहाँ पे सभी सील को खाने की प्रॉब्लम होती है क्योंकि वो लोग पानी में ज्यादा दूर तक खाना खोजने नहीं जा पाते शार्क की वजह से, इसलिए वो लोग हमेशा ही बार्निकल्स खाते हैं। रात को सभी सील सो रहे होते हैं तभी क्वीन खाना खोजने के लिए पानी में जाता है, लेकिन उसके पीछे पीछे बेंजी भी आ जाता है। क्वीन बेंजी को वापस जाने को कहता है लेकिन बेंजी नहीं मानता और वो दोनों साथ में खाना खोजने के लिए जाते हैं। वो दोनों खाना खोज रहे होते हैं तभी वहाँ पर ग्रेमी नाम का शार्क आ जाता है। वो सभी शार्क का बॉस होता है। क्वीन और बेंजी शार्क को चकमा देके भागने की कोशिश करते हैं लेकिन शार्क बेंजी को खा जाता है। फिर क्वीन शार्क से लड़ने लगता है। शार्क क्वीन को जोर से टक्कर मारता है और क्वीन बेहोश हो जाता है और शार्क क्वीन को खाने वाला होता है तभी वहाँ पर क्लैगर्ड आ जाता है और क्वीन को बचा लेता है। फिर क्वीन को एक पत्थर के ऊपर छोड़ देता है और वो अपना लॉकेट ले लेता है। और जैसे ही क्वीन को होश आता है वो अपने आगे कुछ बर्ड्स को देखता है और उन लोगों से कहता है, मुझे रात को एक सील ने शार्क से बचाया था और उसके मुझे बड़े बड़े थे, क्या तुम उन्हें जानते हो? फिर वो बर्ड्स क्वीन को क्लैगर्ड जहाँ पे रहता है उस जगह लेके जाते हैं। फिर क्वीन शिप के अंदर जाता है, वहाँ पर क्लैगर्ड बैठ के मछली खा रहा होता है। फिर क्वीन क्लैगर्ड से पूछता है, आपने उस शार्क को कैसे हराया? क्लैगर्ड कहता है, ये तो मेरा बाएं हाथ का खेल है। क्वीन क्लैगर्ड के गले में वही लॉकेट देखता है और वो कहता है, मेरे दोस्त बेंजी के पास भी ऐसा ही लॉकेट था और उसे शार्क ने खा लिया। और कहता है, क्या आप मुझे शार्क से लड़ना सिखा सकते हो? फिर क्लैगर्ड क्वीन को घर वापस जाने को कहता है। फिर क्वीन कहता है, अगर आप मुझे शार्क से लड़ना नहीं सिखाया तो मैं ये सारी मछली खा जाऊंगा। फिर क्लैगर्ड क्वीन को एक रूम में लेके जाता है और अपने पुरानी टीम का फोटो दिखाता है और कहता है, शार्क से लड़ने के लिए एक टीम की जरूरत होती है जो तुम्हारे पास नहीं है। फिर क्वीन टीम बनाने के लिए निकल जाता है। क्वीन अपने झुंड में जाता है और शार्क से लड़ने वाली बात कहता है, लेकिन क्वीन का साथ कोई भी नहीं देता। फिर क्वीन निराश होकर जा रहा होता है तभी वहाँ पर बेथ नाम की सील आती है। बेथ को सब लोग बेवकूफ समझते हैं। फिर क्वीन बेथ को टीम का हिस्सा बनने के लिए कहता है और बेट भी मान जाती है और वो दोनों जराल्डो के पास जाते हैं। जराल्डो भी टीम में ज्वाइन होने के लिए राजी हो जाता है। फिर वो तीनों क्लैगर्ट के पास जाते हैं। फिर क्लैगर्ट उन तीनों को ट्रेनिंग देता है और वो दिन रात ट्रेनिंग करने लगते हैं और वो तीनों का लास्ट ट्रेनिंग होता है एक शार्क को पकड़ना और उन लोगों को उसके लिए हथियार भी चाहिए होता है। रात को क्वीन बाहर आके बैठा होता है, तभी वहाँ पर क्लैगर्ट आता है। फिर क्वीन कहता है क्या हम शार्क से लड़ पाएंगे? और क्लैगर्ट कहता है शार्क से लड़ना बेवकूफी है, लेकिन मेरे पुराने टीम ने इसका डटकर सामना किया था। फिर क्वीन क्लैगर्ट से कहता है आपकी पुरानी टीम कहाँ चली गई? और क्लैगर्ट कहता है यहाँ पर एक एक्सीडेंट हुआ था और हमें आर्मी से निकाल दिया गया। उसके बाद डॉल्फ शो बिजनेस में चला गया और स्विच मैकेनिक का काम करने लगा। उसके बाद वो सब स्विच के पास हथियार लेने जाते हैं। स्विच के पास बहुत सारे हथियार होते हैं जो वो खुद ने बनाया होता है और वो इनविजिबल वाला सूट भी बनाया होता है जो ऑक्टोपस से बना होता है। फिर वो लोग हथियार लेके शार्क से लड़ने जाते हैं। स्विच भी टीम ज्वाइन कर लेता है और वो लोग एक जगह पर छुप कर शार्क का इंतजार कर रहे होते हैं और तभी वहाँ पर सील खाने के लिए एक शार्क आता है और तभी वो लोग शार्क के ऊपर हमला कर देते हैं। वो लोग जैसे तैसे करके शार्क को पकड़ लेते हैं और वहाँ पर दो शार्क सब कुछ देख रहे होते हैं। फिर वो दोनों ग्राइम्स के पास जाते हैं और सब कुछ बताते हैं। वो कहते हैं सील शार्क के ऊपर हमला कर रहे हैं। ये सुनकर ग्राइम काफी गुस्सा हो जाता है और सारे शार्क को बुलाता है। क्वीन और उसका टीम शार्क को हराने की खुशी में पार्टी कर रहे होते हैं और उस पार्टी में क्वीन बेंजी को बहुत ज्यादा मिस कर रहा होता है क्योंकि उसका सबसे अच्छा दोस्त नहीं होता। और इधर शार्क पूरी सील आइलैंड को घेर लेते हैं और तीन सील बहुत ही खतरे में होते हैं और वहाँ पे तीन बर्ड सब देख लेते हैं और वो जल्दी से जाके क्वीन को और उसके टीम को बताते हैं। वो लोग पानी में से जा नहीं सकते क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे शार्क होते हैं, इसलिए उन लोगों को बोट चाहिए होता है। फिर वो लोग पहले बोट चोरी करने जाते हैं। वहाँ पे गेराल्डो की गर्लफ्रेंड जीन होती है और वो भी उन लोगों का टीम ज्वाइन कर लेती है। वो लोग वहाँ से बोट चोरी करके निकल जाते हैं और वहाँ जाके शार्क से लड़के उन तीन सील को बचा लेते हैं। फिर उन लोगों का बोट एक पत्थर में जाके टकरा जाता है, लेकिन वो लोग ग्रीमी की एक खबरी को पकड़ लेते हैं और वो खबरी कहता है ये तो ग्रीमी का एक चाल था, असली प्लान तो कुछ और है। क्वीन कहता है हमें जल्दी से ग्रीमी का प्लान का पता लगाना होगा, लेकिन उन लोगों को शार्क देख रहे होते हैं, इसलिए वो लोग बोट में अपना डमी बनाकर वहां से छुपकर निकल जाते हैं और वो लोग शार्क के एरिया में पहुंच जाते हैं, लेकिन दूर से उन लोगों को कुछ भी सुनाई नहीं देता। फिर स्विच ऑक्टो सूट लगाकर शार्क के बीच में जाता है। वहां पर ग्राइम कह रहा होता है कल सारे सील का रेस है, वो लोग जैसे ही रेस में जाएंगे तब हम सारे सील को खा जाएंगे। लेकिन तभी स्विच का ऑक्टो सूट खराब हो जाता है और फिर उन सभी को शार्क घेर लेते हैं। फिर क्लैगर्ट क्वीन को अपना लॉकेट देता है और वहां से निकलने को कहता है और क्लैगर्ट अकेला ही उनसे लड़ने जाता है। क्वीन भी उसके पीछे जा रहा होता है, लेकिन बाकी टीम उसे वहां से निकाल लेते हैं। उन्हें लगता है अब क्लैगर्ट मर चुका होगा। क्वीन कहता है हर कोई मेरी बेवकूफी से खतरे में पड़ जाता है। फिर वो सील को रेस में जाने से रोकने जाता है। फिर वहाँ पर एक बुढ़ा सील कहता है अगर हम मछली के रेस में नहीं गए तो भूखे मर जाएंगे, बोलकर सभी रेस में चले जाते हैं। फिर जल्दी से क्वीन टीम के पास आता है।
फिर वो लोग सील को बचाने के लिए जाते हैं। एक शिप के अंदर सभी शार्क सील का इंतजार कर रहे होते हैं। तभी क्वीन का टीम वहाँ पे जाकर सभी दरवाजा बंद कर देते हैं, लेकिन एक दरवाजा बंद नहीं होता। तभी रेस में आए हुए सील वहाँ से निकल जाते हैं, लेकिन वो एक दरवाजे से सारे शार्क बाहर निकल जाते हैं और सील के पीछे जाते हैं। फिर क्वीन और उसका टीम सील को बचाने के लिए शार्क के पीछे जाते हैं। फिर शार्क और क्वीन की टीम के साथ दमदार फाइट होती है, लेकिन शार्क क्वीन और उसके टीम को घेर लेते हैं और शार्क उन्हें खाने ही वाले होते हैं। लेकिन तभी क्लैगट और डॉल्फ हथियार वाले शिप लेके आ जाते हैं और शार्क के ऊपर हमला कर देते हैं। क्लैगट और डॉल्फ को देख के वो लोग बहुत ही खुश हो जाते हैं और वो लोग भी शार्क से जमकर फाइट करते हैं और सारे सील उसी शिप के ऊपर चढ़ जाते हैं। क्वीन और उसके टीम भी शिप के ऊपर चढ़ जाते हैं, लेकिन तभी ग्राइम क्वीन के ऊपर हमला कर देता है। क्वीन को तो कुछ नहीं होता, लेकिन उसका लॉकेट दूसरे लॉकेट से लॉक हो जाता है। फिर सारे सील मिलकर क्वीन को तानने लगते हैं। फिर क्वीन लॉकेट को छोड़ देता है और शार्क नीचे शिप के मोटर में जाकर कट जाता है और मर जाता है। उसके बाद सभी शार्क सील से डरते हैं और मूवी यहीं पर खत्म होती है।